आज से पहले भी मुक्हमंतवी जी ने मेरे पारे में कुछ कह दिया था जब नाकारा निकमा आज बहुत सारी बाते बोल दी लेकिन देखो अशोग गुलोजी क्या अनुभवी हैं बुजूर्ग हैं और पिता तुल्ले हैं तो वो कभी कभी कुछ बोल देते हैं तो मैं अशो सचिन पाइलेट को आखिर एक बार फिर क्यों ये बोलने की जरुवत पड़ी तो जरा प्रदेश के मुक्हमंत्री अशोग गहलोद का वो बयान सुन ली जिये दरसल इस विवात की वजह मानी जा रही है दिल्ली में सद्भावना सभा में राहूल गांदी का दिया गया वो बयान जिसमें उन्होंने सचिन पाइलेट की सब्र का जिक्र किया था जरा पहले आपको राहूल गांदी का वो बयान भी सुनवा देते हैं कह देना था कॉंग्रेस पार्टी में 2004 से काम कर रहा हूँ पेशन्स नहीं आएगी तो क्या आएगी इस बात को कॉंग्रेस पार्टी का हर नेता समझता है देखो बैठे हुए सचिन पाइलेट की बैठे हुए सब बैठे हुए मैं बैठा हूँ तो यह जो हमारी पार्टी है संगटन है सदरमेज भी बैठे हुए रंदीप सब बैठे हुए पेशन्टली बैठे हुए प्यार से बैठे हुए तो यह जो हमारी पार्टी है यह हमें ठकने नहीं रेती है माना जाता है कि राजस्थान की राच्छनीती में गहलोत वर्सेस पाइलेट का विवाद पुराना है इस चिंगारी को हवा मिली 2018 में जब कॉंग्रेस को सत्ता की कमान मिली अब देखना था इस पर विराजमान कौन होता है बस यहीं से प्रदेश में कॉंग्रेस के दो गुट खुलकर आमने सामने आ गए और बात सिंगहासन से सडक तक आ गई मामला दिल्ली पहुचा वहाँ भी प्रदेश के दोनों नेताओं की खूब भागम भाग रही और अंत में ततकाली नत्यक्ष राहूल गांधी ने कुछिन शब्दों में कर दिया यूनाइटिट कलर्स ओफ राजस्थान राहूल गांधी ने ट्वीट किया नेताओं की वापसी हुई सीम गहलोत मुख्यमंत्री बने तो सचिन पाइलेट बने उप मुख्यमंत्री मगर 2020 में इस शिंगारी में आग उस वक्त धदग उठी जब सचिन पाइलेट ने अपने समर्थकों विथायकों के साथ दिल्ली का रुख कर लिया पाइलेट की ओर से बगावत में किसी ने ऐसा कुछ नहीं बोला जो चुबने जैसा हो मगर खुद सीम गहलोत ने पाइलेट के लिए जो कहा उसकी टीस आज भी पाइलेट के मन में बसी है इसलिए उन्होंने इस बात का जिक्र भी करी दिया आज से पहले भी मुखमंत्वी जी ने मेरे पाइन में कुछ कह दिया था जब कुछ नाकारा निकम्मा है बहुत सारी बाते बोल दिए फिलहाल राजस्थान में कॉंग्रेस की ही सरकार है सीम अशोग गहलोत है और सचिन पाइलेट फिलहाल ना तो सरकार और ना ही संगठन में किसी पत पर है शायद इसने राहूल गांधी ने अपने बयान में सचिन पाइलेट के सबर का जिक्र भी किया था